हेलो हेलो वीडियो देखने वालो, पीछे ये लाइटे चमकती आपको दिख रही होंगी, एक बड़ी ही शांदार सी जगह आए हैं, जहां पर आप अपनी फैमिली के साथ आ सकते हैं, और ये जगह पे कुछ खास नौन वेज मिलता है, कुछ यूनीक सा चिकन मिलता है, नौन किचन, जी हां ये एक आप कहले जिए ओपन काइंड ऑफ रेस्टोरेंट, टेकवे काइंड ऑफ रेस्टोरेंट है, और बढ़िया से बहार टेबल लगे हैं, जहां आप फैमिली फ्रेंट्स के साथ फूर एंजॉय कर सकते हैं, बाकि यहां आना बड़ा ही असान है, रानी बाकी यह शॉपिंग कॉंपलेक्स है, यहां का गुगल मैप लोकेशन, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हैं, पेस्बुक पे देख रहे हैं, तो स्क्रीन पे एडरस फ्लैश कर देंगे, यहां आना बड़ा असान है, सामने बिलको शॉपिंग कॉंपलेक्स के येस बैंक है, और इस रेस्टरूम के बराबर में SBI बैंक है, उसको अराम से फॉलो करके आप यहां पहुं सकते हैं, बाकी कैमरा घुमा के हम आपको दिखाई रहे हैं, कि किस तरह की यह जगा है, तो यहां हम एक स्पेशल चि दूसरा मंगलवार और चोथा मंगलवार ये क्लोज रहता है, और जो मंगलवार जिस दिन भी खुला है, उस दिन वेज फूट सर्व होता है, हमारे लिए वेज नॉन वेज दोनों लग रहा है, और ये लोग स्विगी जमैटो पे भी हैं, और होम डिलिवरी भी करते हैं, तो लिजे ये तंदूर हमारे लिए सच चुका है, बढ़िया बढ़िया स्नैक से हमने ओर्डर किया है, वेज प्लैटर और नॉन वेज प्लैटर देखें, मश्रूम सजी हुई है, सोया चाप है, मुरगा है, सी कबाब है, टिक्के हैं, वह आजिवा, और पनी टिका लबब दार इतना लग रहा है, चलिए इसको होने देते हैं तयार और तयारी करते हैं खाने की, तो लिजे टेवल मेरा सब हो चुका है, ये है वेज प्लैटर और ये है नॉन वेज प्लैटर, कैमरा क्लोज लाइए, ये देखें, नॉन वेज प्लैटर में फिश है, सीख है, टिक् पनी टिक्का है और आलू है जितनी चीजे मैं यहां खाऊंगा उसकी प्राइजिंग आपको स्क्रीन पे फ्लैश कर दूंगा तो देखे मैं कंफ्यूज हो चुका हूं कि सबसे पहले क्या खाया जाए लेकिन सबसे बढ़िया मुझे यह तंदूरी यह देखिए अहा हा है यह क्यां देखे लेक पीश और मुझे श्टफ वली लग रही है क्योंकि इस की पुलावट है यह स्टफ है देखते हैं का गई मैंने बोला ना स्टफ है यह देखे इसकंदर कीमा स्टफिंग हुई है बहुत स्वाद है और इतना जूसी सॉफ्ट है मुझा आया जाता उपर जो पर तंदूरी जिकन है वो इतनी क्रीम डालने के बाद भी मुझे लग रहा था कहीं न कहीं जो इसका फ्लेवर है वो कहीं ड बढ़िया यह देखे टिक्का है यह हर्याली वह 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 यह देखे बढ़िया सा लग रहा है यह दुख मुझे प्लाटर में फिश भी है और यह सोल फिश यूस की गई है फ्राइड फिश प्लाटर में कि अन्दूरी चिकन देखते हैं यह देखे कितना बढ़िया लग रहा बढ़िया से लेखिए रंग रूप लेखिए कितना पॉफेक्ट कि यह है चिकन सीख इस प्लैटर में मुझे सबसे ज़्या पसंद्ट जो शुरू में मैंने टंगडी उठाई थी वो है और हर्याली टिक का बढ़िया है यही रीजन था प्लैटर रगा कि मैं चार पांच चीजे ट्राइ कल दूं और जो सबसे बेस चीज है वो आपको बताओ तो जो देखें सोया चांप क्रीम में लप पेटी हुई मैश्रूम टिक का देखें पनी टिक का यह एक फ्राइड से आलू ही है यह भी ट्राइक करते हैं कि स्पाइसी है यह प्रता नहीं आपको कैमरे में दिखेंगा ने दिखेंगा लाल मिट्च डाली हुई है स्पाइसी है लेकिन अच्छा है इसमें भी मुझे अच्छी लगी इसका नॉन्वेज वर्जन टिक का भी अच्छा लगा था और सोया चांप वर्जन भी अच्छा लगा और इनकी प्रिपेशन अच्छी है यह नहीं है कि कोई चीज ओवर पावर कर रही है कुछ कर रही है यह हर बंदे के टेस्ट बट को पॉफेक है अपनी प्रेफरेंस के इसाब से आप यहां और कर सकते बाकी मुझे वो जो टंगडी थी और हर्याली टिका वो पॉफेक लगा इन प्लैटर से तो लीजे वीडियो की शुरुआत मे मैंने इनके एक चिकन की बात की थी कि बहुत यूनीक चिकन है और वही तयार हो रहा है हमारे लिए में कोर्स में सबसे पहले इनका टमाटर प्याज का मसाला गया और यह कीमा गया जी आप कीमा देखिए कितना दानेदार बढ़िया सा है और यह देखिए बॉनलेस हां जी रोस्टेड चिकन को बॉनलेस करके उसके पीसिस जाल दिये गए है यह गई जी क्रीम इसमें ड्राइफ रूट भी रहता है काजू मगज की क्रीम वा जी वा और एक इनकी जैसे बटर चिकन की ग्रेवी होती है वैसी गई एक गई जी जैसे चिकन करी की ग्रेवी होती है वो हो गई तो यह बड़ी ही यूनीक तरीके से बनाई जा रही है इतनी तरीके की ग्रेवी गई मख़न लगा दिया गया है इसको भी और यह नमक मसाले जाते हुए सब तो शेफ जो यह क्वांटिटी है फूल की है यह हाफ की है यह हाफ की क्वांटिटी है तो क्वांटिटी आप देखिए चिकन जितना डाला था काफी बढ़िया था क्वांटिटी अथी लग रही थी शेफ यह क्या गया खोया डाला है वा जी वा तो यह देखिए खोया भी जब दला है इसमें शफ यह क्या हलकी सी चीनी गई चीनी गई थोड़ा सा निम्बू गया अरे वाँ बस एक चीज की कमी रही थी वो था अंडा अंडा भी गया जी तो देखें कितनी सारी चीजे इसमें गई है तो आप धनिया डाल दिया गया तो आप हमें विश्वाश हो गया कि जितनी चीजे जानी थी वो सब जा चुकी है और प्यारी महकानी शुरू हो गया है तो यह अलमोस्त तयार है और यह गया जी देसी घी मखन भी गया इसमें देसी घी भी गया और शेफ यह क्या डाला है काजू आरे वाँ तो देखिए आपके लिए बड़ी यूनीक चिकन डिश लेके आए हैं हमने दो ग्रेवी वाले चिकन बनते वे पहले भी दिखाए हैं लेकिन यह कुछ नेक्स लेवल चीज कर दी है शेफ ने तो इसकी प्लेटिंग देखिए पहले एक ओमलेट बना हुआ है और यह ओमलेट के अंदर ऐसे डाल दिया गया है वाँ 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 व ओँ वाँ धी वाँ कुएं बढ़िया से पूरा बॉल हो गया है अच्छा यह देखिए इसको स्व गरने का तरीका ध्यान से देखना यह देखिये जी वाँ ये देखिए चीर लगा दिया गया है तो ऐसी चीज़े बहुत कॉमन नहीं है ये देखिए लिए और अब लीजिए जो बची कुची कसर थी वो सीख कबाबों ने पूरी कर दी है सीख कबाब से इसकी डेकॉरेशन की जा रही है चुकंदर सजा दिया गया है तो अब सजावड का काम चल रहा है तो सीधा टेबल पे चलते हैं तो लीजिए खाना हमारे टेबल पे सर्फ हो चुका है जो सबसे यहां की यूनीक चीज है वो हम ट्राइब करेंगे देखिए इतनी सारी चीज़े इसमें डली हुई है यह देखिए हम ऐस तरीके से डालेंगे कि हर चीज आज़े जो ओमलेट इन्हों ने बनाया वो भी आज़े जो सी कबाब डाला है वो भी आज़े जो बोनलेस चिकन डाला है वो भी आज़े लेजिए और यह देखिए हमने मंगाया है मटन यह देखिए बड़ा ही शानदार पीस हमारे पसंद का नली यह देखिए बहुत प्यारी महेक है इसकी बहुत प्यारी यह देखिये जोड़ता वा बहुत लजीज लग यह तो देखते हैं यह देखिये इसकी ग्रेवि देखिये टेक्श्चर देखिये साफ नज़र आ बड़े बड़े कीमे के पीसिस यह देखिए यह नहीं है कि बहुत बारी कीमा है बड़े बड़े चुंक्स सबसे खासियत यहां की इस जगह की यह है कि यहां पर फ्रेशली मेड रुमाली मिलती है साथ में मैंने बटर नान मंगवा लिया क्योंकि जो यह ग्रीवी लग रही थी यह मुझे ऐसे लग रहा था कि बटर नान के साथ बड़िया कंप्लिमेंट करेगी सबसे पहले जी ट्राइ करते हैं इनका स्पेशल यह देखे जी बाइड भी मैं बड़ी सी लूंगा इसमें एग भी लगाएंगे सबसे खासियत इस चीज की देखे इतनी सारी चीजे इसमें डाले गई है तो मन में आ रहा था कि भाई टेस्ट किस किस चीज का आएगा लेकिन हैट्स ओफ टू शेफ देखे कीमे का पता लग रहा है इसमें जो सीक का है वो टेस्ट अलग आ रहा है जो ओमले डाला है वो अलग आ रहा है और जो चिकन के पीसिस बोनलेस डाले है उसका पता लग रहा है ऐसा नहीं है कि एक दूसरे के साथ एक दूसरे के टेस्ट को दब यूनिक है बढ़िया है और यह सिरफ नान के साथ नहीं रुमाली के साथ भी बढ़िया को अप्लिमेंट करेगा देखें जी मटन देखियो वह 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 है हुआ है है ओब अजर तो दो लिए है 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 जो बुद्स का पारे है जो इसकी खासियत है वो इसका कीमा ही है बड़े बड़े चंक्स हैं कीमे के जो इसकी जो ग्रेवी है उसको बहुत लजीज बना रही है अगर आप बिना पीसी के सिर्फ इसकी ग्रेवी ग्रेवी ही खाएंगे ना तो भी आपका पैसा वसूल है बहुत शानदार है ये ऐसा की आप इसको पतली करारी रोटी हो तंदूरी उसके साथ खाइए नजारे आजेए तो लीजे हमने अपने लिए फिश करी मंगवाई है यह देखिए फ्राइड फिश के पीसी इसमें डले हुए है तो देखिए सर्दियों का मोसम है दिल्ली की सर्दी है तो लोग प्रैफर करते है और तवा फिश ऐसी चीज है बहुत कम जगाओं पर मिलती है तो यहां में मेन्यू में दिखी तो हमने मंगवाली और इसको एंज्वाई हम करेंगे रुमाली रोटी के साथ और यह देखिए इनकी रुमाली रोटी यह देखिए रेडिमेट नहीं है यह खुद ही बनाते है फिश करी है जो ग्रेवी का टेक्स्चर है वो मुझे काफी मटन करी है उससे मैच करता वह लग रहा है तेस्ट करते हैं पहर पता लगेगा कि जो देश को यूनिक करते हैं अदर ये मतन करी के अंदर ये जो है वहिए अधिक के लाज़े कि अन् Solar ah Oh घ्रह जो फिछ कड़ें हैं अध्य की अन्द diagnose कर में उगा है जो फिछ x के अंदर ऐसे आपूर रही है ग्रेवी के अंदर वो अच्छा है वो इस टेस को अलग बनाती है जो चिकन और मतन करी हम खाते हैं मेरी तरफ से अगर आप फिश करी खाना पसंद करते हैं तो इसको ट्राइ कर सकते हैं अच्छी है तो यहां पे हमने अपने लिए वैज प्रेमियों के लिए हमने पनीर पकाया गया है ये देखे पनीर के बीस को तो ये देखे ओए ओए मेरको लग रहा था थोड़ी डाल पत्ली है लेकिन ये काफी गाड़ी है और राजमा डाल के बड़िया से मलाई क्रीम डाल के मक्षन डाल के डाल है इसको तो हम जी बटर नान के साथ ही प्रेफर करेंगे सबसे बहले डाल देखते हैं बड़ी तारीश की है नोंने अपनी डाल की देखें देखें ऐसा है मैं डाल से ना बहुत जल्दी इंप्रेस होता नहीं क्योंकि हम इतनी जगाओं पे काते हैं ना कि हमारे ना मुण का टेस्ट ही गायब होजाता दाल के लिए लेकिन इस डाल की खाते दिये है इसमें क्रीम मक्षन ज़रूर दबा के डाला गया है लेकिन वो अच्छा लगेगा पराठे के साथ भी अच्छी लगेगी और नान के साथ तो बढ़िया जाईरी है अगर मुझसे पूछे कि मैंने इतनी सारी में कोर्स चीजे खाई है कौन सी चीज मैं अगर यहां दुबा रहा हूँ तो खाना पसंद करूँगा देखे जो इनका यह स्पेशल चिकन है यह तो यूनीक है ही है लेकिन मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इनका मतन स्वाद होगा और जो उसमें कीमा डाला है वो सोने पे स्वागे वाला काम क और फ्रेंड्स के साथ आप बड़िया खाना एंजॉय करना चाहते हैं तो यह है वो जगह आईए खाईए वापस आकर मुझे जरूर बताना आपका एक्सपेरिंस कैसा गया थैंक यू फो वाचिंग बाबाए